इसको मैंने रिमोट सेटपट डिया हुआ है इसका पेशर सेंसर का अउटपूट में इसमें चैनल 1 के इंपूट में ले ना पढ़ेगा यह इंपूट डारेक्ली इदर करने किया तो भी चलेगा बट इसके अंदर पेशर किता है वो अबसर करने के लिए मैं इदर मॉनिटिरिंग करने के लिए इस जो कंपाइटर है उसमें ले रहा हूँ इसका और कुछ रोल नहीं है यहां से इसके PID के इंपूट में देना यहां सीचो गृबांगा उसमें इस जाए उसमें जायगा प्रोपेशनल कंट्रोल के इन्पूट में जाएगा अब इसका इन्पूट और आउट्पूट वेरियेशन देखने के लिए आपने को यह चाहिए इसका इन्पूट चला गया और चैनल 1 में जो रिमोट से इसका आउट्पूट होगा इसका आउट्पूट चैनल 1 में कनेक कर दूँगा अक्य रि единुट वेरियेबल में इसका आउट्पूट होगा इसका आउट्पूट वेरिये में अपलार इसका आप्लार को यह उ ह्याएस ा कउट्पूट कर देखनगे अभी मेरा रिमोट सेट पॉंट में 25 रखता हूँ, 30 रखता हूँ अभी हे दोनों पॉइंट में अपने को एक्चिव करवाना है, उसके लिए मेरे को इसका यह देखना पड़ेगा अभी हे डिए 25 इसको कम काऊंगा, पीवी हंडेर है इसको T को मेंने 5 किया है 15 मतलब 1.5 बार चाहिए अभी यह आउट्पूट 22 है अभी कम हो रहा है अभी इक कित्ते जल्दी एच्छू करना है यह आपके ट्विनिंग के ऊपर डिपेंड हैगा यह पर मैंने PB को एटी किया है इसको आई को बढ़ाते है D को कम करते है अभी यह सेट्पॉइंट एच्छिव हो रहा है PC में थोड़ा साइडली इंक्रिस करता हूँ मेरा रिमोट सेट्पॉइंट 17-18 का दिया अभी है हन्टिंग मून में चलागे इसके लिमें इको मेरा देको आपकम करना पड़ेगा अभी आपकम करता है अभी इसका minimum और maximum limit किता ज्यादा है accounting to that मैं इसका अभी मैंने integral time बढ़ाया तो इसका offset value था वो कम हो गया अभी वो set point के pass में reach कर रहा है जो offset high, offset ज्यादा वो should और under should जो हो रहा था वो इसने भी कम कर दिया अभी यह slowly slowly इसका output कम हो जाए यह output कम होते होते 17.9 मतलब 1.7 बार पे set हो जाएगा this is my experiment number 13 PID control study of PID control.